संसार में गृहस्थ, वानप्रस्थ और सन्यासी भी अन्न से ही जीते हैं। अन्न से ही सबके प्राणों की रक्षा होती है, यह बात किसी से छिपी नहीं है। अतः जो अपना कल्याण चाहता हो वह अन्न के लिए दुखी बाल बच्चों वाले महात्मा ब्राह्मण को और सन्यासी को अन्न दान करे। जो याचना करने वाले सुपात्र ब्राह्मण को अन्न दान देता है वह परलोक में अपने लिए एक अच्छा खजाना संग्रह करता है। रास्ते का थका मांदा बूढ़ा राहगीर यदि घर पर आ जाए तो अपना कल्याण चाहने वाले गृहस्थ को उस आदरणीय अतिथि का सत्कार करना चाहिए। जो पुरुष मन में उठे हुए क्रोध को दबाकर और डाह छोड़कर सद्वर्ताव पूर्वक अन्न दान करता है उसे इस लोक और परलोक में भी सुख मिलता है। अपने घर पर नीच से नीच मनुष्य भी आ जाए तो उसका अपमान नहीं करना चाहिए। चंडाल और कुत्ते को दिया हुआ अन्न भी कभी व्यर्थ नहीं जाता। जो मनुष्य कष्ट में पड़े हुए अपरिचित राही को प्रसन्नता पूर्वक अन्न देता है उसे महान धर्म की प्राप्ति होती है। जो देवताओं, पितरों, ऋषियों, ब्राह्मणों और अतिथियों को भी अन्न देकर संतुष्ट करता है वह विशेष पुण्य फल का भागी होता है। जो महान पातक करके भी याचक मनुष्य को और उसमें भी विशेषतः ब्राह्मण को अन्न देता है वह अपने पाप के कारण मोह में नहीं पड़ता। अन्न का दान ब्राह्मण को और शूद्र को भी देने से महान फल होता है। यदि ब्राह्मण अन्न की याचना करे तो उससे गोत्र, शाखा, वेदाध्ययन और निवास स्थान आदि के विषय में प्रश्न न करने लगे, तुरंत ही उसकी सेवा में अन्न उपस्थित करे। जैसे किसान अच्छी वृष्टि मनाया करते हैं, उसी प्रकार पितर भी यह सोचा करते हैं कि क्या कभी हमारा भी पुत्र या पौत्र अन्न दान करेगा। ब्राह्मण एक महान प्राणी है, वह यदि स्वयं अन्न की याचना करता है तो कोई सकाम मनुष्य हो या निष्काम, वह उसे दान करके अवश्य पुण्य प्राप्त करे। ब्राह्मण सब मनुष्यों का अतिथि और सबसे पहले भोजन का अधिकारी है।
भिक्षुक ब्राह्मण जिस घर पर जाते हैं वहां से यदि सत्कार पूर्वक भिक्षा पाकर लौटे तो उस घर की संपत्ति बढ़ती है। जो मनुष्य इस लोक में सदा अन्न ग्रह और मिष्ठान का दान करता है वह देवताओं से सम्मानित होकर स्वर्ग लोक में निवास करता है। अन्न ही मनुष्य के प्राण है, अतः अन्न दान करने वाला मनुष्य पशु, पुत्र, धन, भोग, बल और रूप भी प्राप्त करता है। जो पुरुष अन्न दान करता है वह संसार में प्राणदाता और सर्व सब देने वाला कहलाता है। अतिथि ब्राह्मण को विधि पूर्वक अन्न दान देकर मनुष्य परलोक में सुख पाता है और देवता भी उसका आदर करते हैं। हे युधिष्ठिर, ब्राह्मण सर्वश्रेष्ठ प्राणी और उत्तम क्षेत्र है। वहाँ जो बीज बोया जाता है वह महान पुण्य फल देने वाला होता है। अन्न का दान ही एक ऐसा दान है जो दाता और भोक्ता दोनों को प्रत्यक्ष रूप से संतोष देने वाला होता है। इसके सिवा और जितने दान हैं उनका फल तो परोक्ष है। अन्न से ही संतान की उत्पत्ति होती है, अन्न से ही धर्म, अर्थ और काम की सिद्धि होती है और अन्न ही रोगों के नाश का कारण है। पूर्व काल में प्रजापति ने अन्न को अमृत बतलाया है। अन्न का आहार न मिलने पर शरीर में रहने वाले पांचों तत्व नष्ट हो जाते हैं। यदि अन्न खाने को ना मिले तो बड़े बड़े बलवानों का बल भी क्षीण हो जाता है। अन्न के बिना आमंत्रण, विवाह और यज्ञ भी नहीं हो सकते। उसके बिना वेद का ज्ञान भी भूल जाता है। यह संपूर्ण चराचर जगत अन्न के ही आधार पर टिका हुआ है। अतः विद्वानों को चाहिए कि धर्म के लिए अन्न का दान अवश्य करे। अन्न देने वाले मनुष्य के बल, ओज, यश और कीर्ति का तीनों लोकों में विस्तार होता है। जो घर पर आए हुए याचक को अन्न देता है वह सब प्राणियों को प्राण और तेज का दान करता है। भीष्म जी कहते हैं, हे राजन, नारद जी ने जब इस प्रकार मुझे अन्न दान का महात्म्य बतलाया तब से मैं सदा अन्न दान किया करता था। तुम भी ईर्ष्या और जलन त्याग कर सदा अन्न देते रहना। ब्रह्मा जी के पुत्र भगवान अत्रि का वचन है कि जो सुवर्ण का दान करते हैं वे मानो याचक की संपूर्ण कामनाएं पूर्ण कर देते हैं। राजा हरिश्चंद्र जी ने कहा है कि सुवर्ण परम पवित्र, आयु बढ़ाने वाला और पितरों को अक्षय गति प्रदान करने वाला है। मनु जी कहते हैं, जल का दान सब दानों से बढ़कर है, इसीलिए कुआं, बावड़ी और पोखरे खुदवाने चाहिए। जिसके खुदवाए हुए कुएं में अच्छी तरह पानी निकलकर सदा लोगों के काम आता है, उस मनुष्य का आधा पाप नष्ट हो जाता है। जिसके खुदवाए हुए जलाशय में सदा गौएं, ब्राह्मण और साधु पुरुष पानी पीते हैं, उसके समस्त कुल का उद्धार हो जाता है। जिसके बनवाए हुए तालाब में गर्मी के दिनों में भी पानी मौजूद रहता है, वह कभी भयंकर विपत्ति में नहीं पड़ता। घी दान करने से भगवान बृहस्पति, पूषा, भग, अश्विनी कुमार और अग्निदेव प्रसन्न होते हैं। घृत सबसे उत्तम औषध और यज्ञ की सर्वश्रेष्ठ वस्तु है। वह रसों में उत्तम रस है और फलदायक वस्तुओं में सर्वश्रेष्ठ फल देने वाला है। जिसे फल, यश और पुष्टि प्राप्त करने की इच्छा हो, वह पुरुष मन को वश में करके पवित्र भाव से प्रतिदिन ब्राह्मणों को घृत दान करे। जो अश्विन के महीने में ब्राह्मणों को घृत दान करता है, उसे अश्विनी कुमार प्रसन्न होकर सुंदर रूप देते हैं। जो घी मिलाया हुआ खीर ब्राह्मणों को भोजन कराता है, उसके घर पर कभी राक्षसों का आक्रमण नहीं होता। जो पानी से भरा हुआ कमंडलू दान करता है, वह कभी प्यास से नहीं मरता। उसके पास सब प्रकार की आवश्यक सामग्री मौजूद रहती है और वह संकट में नहीं पड़ता। जो अत्यंत श्रद्धा से युक्त होकर ब्राह्मण के समक्ष विनय युक्त व्यवहार करता है, वह दान के छठे अंश का पुण्य प्राप्त करता है। जो सदाचार संपन्न ब्राह्मणों को भोजन बनाने और तपने के लिए लकड़ियां देता है, उसकी सभी कामनाएं और नाना प्रकार के कार्य सिद्ध होते हैं तथा वह शत्रुओं के ऊपर रहकर अपने तेजस्वी शरीर से ददीप्यमान होता है। इतना ही नहीं, उसके ऊपर सदा अग्निदेव प्रसन्न रहते हैं, उसके पशुओं की हानि नहीं होती और वह संग्राम में विजयी होता है। जो पुरुष छाता दान करता है उसे पुत्र और लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। उसके नेत्र में कोई रोग नहीं होता और उसे सदा यज्ञ का भाग मिलता है। जो गर्मी और बरसात के महीनों में छाता दान करता है उसके मन में कभी संताप नहीं होता। कठिन से कठिन संकट से भी वह शीघ्र ही छुटकारा पा जाता है। शांडिल्य ऋषि जी का वचन है कि रथ या बैलगाड़ी का दान उपयुक्त सब दानों के बराबर है। युधिष्ठिर ने पूछा, हे पितामह जी, गर्मी के दिनों में जिसके पैर जल रहे हों, ऐसे ब्राह्मण को जो जूता पहनाता है उसको क्या फल मिलता है?